पॉलिटिकल लोगों की क्रिमिनल्स के साथ गैंग्स्टर्स के साथ आपस में जुगल बंदी थी गैंग्स्टर्स को क्रिमिनल्स को पहले पॉलिटिकल संरक्षन दिया जाता था ये वाला गैंग्स्टर इसका है इसकी इसके साथ सेटिंग है इसकी इस पार्टी के साथ सेटिंग है इसकी इस नेता के साथ सेटिंग है आने के बाद एक के बाद एक गैंक्स्टर्स के उपर और अपराधियों के उपर धरपकड चालू हुई और पिछले एक साल के अंदर कई नशा माफिया वालों के खिलाफ गैंक्स्टर्स के खिलाफ क्रिमिनल माफिया के खिलाफ कारवाई की गई पिछले कुछ दिनों की कारवाई ने ये दिखा दिया है कि कड़े से कड़ा कदम उठाने के लिए भी आम आदमी पार्टी की सरकार तैयार है हम देश भक्त लोग हैं भारत माता से प्यार करते हैं और अगर कोई भारत मा के खिलाफ किसी भी तरह की कारवाई करेगा उसको पक्षा नहीं जाएगा पंजाब में कानून विवस्था लागू कर रखने के लिए और शांती बहाल रखने के लिए पिछले कुछ दिनों के अंदर भगवन्त मान साब ने और आम आदमी पार्टी की पंजाब सरकार ने कई कठोर कदम उठाएं उन्होंने बहुत संयम और बहुत मेचॉरिटी के साथ मान साब ने कारवाई की है इसके लिए मैं भगवन्तमान साब को और आम आदमी पार्टी की सरकार को बधाई देना चाहता हूँ जब हमारी पंजाब में सरकार बनी थी उस वक्त कुछ लोग ये कहते थे कि आपको शिक्षा, पानी, स्वास्थ, बिजली ये काम तो करने आते हैं लेकिन पंजाब में लॉएंड ओर्डर काबू कर पाएंगे क्या पंजाब बॉर्डर स्टेट है, बॉर्डर स्टेट के उपर आप शान्ती की विवस्था कर पाएंगे क्या पिछले एक साल के अंदर आम आदमी पार्टी की सरकार ने ये साबित कर दिया कि अगर नियत साफ हो और अगर सरकार इमानदार हो इरादे नेक हों तो law and order को भी बहुत बखोबी कायम किया जा सकता है हमने जिस विवस्था को इनहेरिट किया था जो हमारे से पहले जो चला आ रहा था सारा सिस्टम जो हमें सिस्टम मिला था पिछली सरकारों से उसमें इतनी ज़्यादा पॉलिटिकल लोगों की क्रिमिनल्स के साथ गैंग्स्टर्स के साथ आपस में जुगल बंदी थी गैंग्स्टर्स को क्रिमिनल्स को पहले पॉलिटिकल संरक्षन दिया जाता था ये वाला गैंग्स्टर इसका है इसकी इसके साथ सेटिंग है इसकी इस पार्टी के साथ सेटिंग है इसकी इस नेता के साथ सेटिंग है हमारी किसी के साथ सेटिंग नहीं थी हमारी पार्टी मांदार पार्टी है आने के बाद एक के बाद एक गैंक्स्टर्स के उपर और अपराधियों के उपर धरपकड चालू हुई और पिछले एक साल के अंदर कई नशा माफिया वालों के खिलाफ गैंक्स्टर्स के खिलाफ क्रिमिनल माफिया के खिलाफ कारवाई की गई पिछले कुछ दिनों के कारवाई ने दिखा दिया है कि कड़े से कड़ा कदम उठाने के लिए भी आम आदमी पार्टे की सरकार तैयार है हम देश भक्त लोग हैं भारत माता से प्यार करते हैं और अगर कोई भारत मा के खिलाफ किसी भी तरह के कारवाई करेगा उसको बक्षा नहीं जाएगा उसको छोड़ा नहीं जाएगा अगर कोई भी शांती विवस्था भंग करने की कोशिश करेगा उसको बक्षा नहीं जाएगा आम आदमी पार्टी जरूरत पढ़ने पे कठोर से कठोर कदम उठाने के लिए भी तैयार है देश के हित में हमें जो करना पड़ेगा हम करेंगे और ये भगवंतमान साब ने और पराम आदमी पार्टी की पंजाब सरकार ने दिखा दिया है मैं एक बार फिर से उनको बधाई देता हूं और पंजाब के लोगों को कभी शुक्रियादा करता हूं जिस तरह से उन्होंने सरकार के साथ खड़े होके सहयोग किया पूरे पूरे वक्त सहयोग किया और साथ द लोगिस्ट नंशिकाथ